हलो एवरीवन वेलकम टो एपिसोड नाइन इन वर स्क्राइच बेसिक सिरिज इस एपिसोड में आपको स्टेप्स दिखाने वाले हो कि आपका बैकड्रॉप कैसे चेंज करें लेट्स बिगिन आप एक स्पिरिट और दो बैकड्रॉप सिलेक्ट करें और आपके स्टेज का बैकड्रॉप चेंज करना है इस एपिसोड के लिए मैं रॉकेट शीप स्पिरिट और स्टार बैकड्रॉप और मोन बैंगड्रॉप चूच करते हूँ और मैंने अपने rocket ship के लिए यह जो मेरा rocket ship है इसके लिए मैंने already code किया है जब यह backdrop change होंगे तब यह rocket space अपना costume change करके space में rotate करेगा once you select your two backdrops आपको click करना है backdrop image पे यहाँ पे so it will receive your code और आपको यह भी check करना है कि आपके यह दो backdrop अवेलेबल है के नहीं इसके लिए आपको इस backdrop पे select करना और यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपके दो backdrop यहाँ पे अवेलेबल है तो हम फिर से हमारे code area में जाएंगे और हमारे backdrop के लिए code करेंगे so let's begin with event block and drag and drop when green flag click जब आप अपका green flag click करोगे तो आपका यह program run होगा next go to looks category and drag and drop switch backdrop to moon और यहाँ पे आपको drop down list पे select करना और यहाँ से आपको first आपका beginning में कौन सा backdrop चाहिए यह आपको चूज करना है तो इसके लिए मैं अपना first backdrop star चूज करती हूँ next go to control and drag and drop wait for one second और आप इस white bubble पे जाके अपनी और जो values है वो भी change कर सकते हो तो मैं यहाँ पर अपनी value 3 डालती हूँ तो मैं जब भी अपना program run करूंगी तो यह star backdrop है वो 3 seconds के लिए यहाँ पर available रहेगा next go to looks category and drag and drop switch backdrop to moon और अपने इस program के लिए मुझे अपना second backdrop moon ही चाहिए तो मैं यहाँ पर drop down list में जाके moon से लिक करूंगी let's check our code हमें green flag पे click करना है तो हमारा code run होंगा yes it's working that's it for this video thanks for watching like share subscribe bye